नमस्कार मैं हो नुशका, आज है 20 जुलाई, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर बिहार में बतले जमीन फ्लैट वस सभी दस्तावेजों की रजिस्ट्रे के नियम बिहार कैबिनेट ने कुल नौ एजेंडों पर लगाई मोहर बिहार में वैक्सिनेशन के 14 करोड डोज हुए पूरे सुनल गावसकर ने सर्फ 20 मिनट में कोहली को फॉर्म में लाने की कही बाद बिहार बीएट प्रवेश परिक्षा 2022 का रज़ल्ट हुआ जारी सुर्कियों के बाद अब बिहार की 25 बड़ी ख़वरों की और बढ़ते हैं विस्तार से बिहार में बदले जमीन फ्लैट व सभी दस्तावेजों की रजिस्ट्री के नियम सितंबर महिने से बिहार के चार बड़े शहरों में जमीन फ्लैट समेट सभी दस्तावेजों की रजिस्ट्री बदले हुए नियम के आधार पर होगी इसके तहट पटना मुजबपरपूर, भागलपूर और गया में मौडल डीड के माध्यम से रजिस्ट्री होगी आपको बता दे कि इस व्यवस्ता में आवेदक दस्तावेजों को तयार करने से लेकर निबंदन करने तक का काम खुद से ही ऑनलाइन मौडल डीड की सहारी कर सकेंगे इसके अलावे निबंदन कारियालों में बने में आई हेल्प यू काउंटर पर बैठे कर्मियों के सहायता से भी दस्तावेजों को तयार कर निबंदन कराया जा सकी का इससे पैसे और समय दोनों की वज़त होगी हालांकि निबंदन विभाग की ओर से इसे फिलहाल चार जिलो में सितंबर महीने से कराने की बात कही गई है बिहार कैबिनेट ने कुल नौ एजिंडों पर लगाई मोहर बीते दिन मुख्य मंतरी नितेश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठकाय जुद की गई संशोधन नियामावली 2016-17 समेत अने को फिर से पुनर जीवित करने का फैसला लिया है इसके अलावे प्रधान मंतरी सुक्ष में खादी उद्यम उन्नयन योशना के लिए 499 करोड से ज्यादा की राशी की सुखरते मिले है साथी वियारडा के अंतरगत आने वारे चेतरों की भूमी के और द्योगिक लीज की दरे भी तै कर दी गई है वियार पुलिस मुख्याले के अंदर तैनाच चतुर्थ वरगिय कर्मियों को चिकितसा प्रतिपोर्ती एवं राजु के बाहर इलाज के उपरांत अने सुविधा मोहिया कराने के फैसले पर भी बेते दिन मोहर लगी तो वहीं रेफरल अस्पताल मटिहानी बेगुसराई में तैनाच रहे ततकालिन चुकितसा पदादिकारी डॉक्रर राज कुमार सी को बढ़खास्त कर दिया गया है साथी राज में सूखे की स्थिति को देखते हुए सरकार ने फसलों की सजाई के लिए डीजल अनुदान योजना की तहट 29 करोड 95 लाख की अगरिम को स्विक्रिती दे दी है पटना के जेपी गंगा पत्थ किनारे बनेगा बहला वाटर स्पोर्ट सेंटर राजधानी पत्ना में जेपी गंगा पत्थ वे राजधानी का नया टुरिस्ट स्पोर्ट बनते देखा जा रहा है क्योंकि उद्गाटन की बात से ही राजधानी वा आसपास की लोग गंगा को निहार ने यहां पहुँच रहा है ऐसे में परटर विभाग ने इसे पूरी तरह से टुरिजम स्पोर्ट की रूप में बदलने के लिए खाली पड़े जगहों का उप्योग करने की योशना बनाई है जिसकी तहत यहां जल्द ही वाटर एडविंचर स्पोर्ट सेंटर खोलने की बात कही गई है सेंटर में शेहर के लोगों को मोटर बोट, टाइराइड, जेट, स्की, स्कूटर, आदी वाटर स्पोर्ट एक्टिवीटी करने को मिलेगी तो वहीं भविश में पैरा सेलिंग, बोट का भी मज़ा ले सकेंगे साथ ही लोगों के बैटने और टहलने के लिए भी व्यवस्ता की जाएगी, इसके लिए विवाग के दिकारी जल्द ही जगह का निरिक्षन कर सकते हैं मेरे वेचान में आज हम बात करेंगे जान की वल्लब शास्त्री की संस्क्रित और हिंदी साहित में आचारे वल्लब शास्त्री के युगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता महाकवी आचारे जानकी वल्लब शास्ती का जन्मे 5 फरवरी 1916 को गया जिले के मैगरा गाउ में सकल द्वेपिया ब्रामन परिवार में हुआ था उनका विवाह मात्र 12 वर्ष की उम्न में कर दिया गया था चायावाद के अंतिम इस्तव माने जाने वाले जानकी वल्लब शास्ती उन थोड़े से कवियों में रहे हैं जिन्हें हिंदी कविता के पाठकों से बहुत मान सम्मान मिला है आचारे का कावे संसार विविद और व्यापक हैं उन्होंने दोजर दस में पदमसरी सम्मान लेने से भी मना कर दिया था शहीद कैप्टन आनंद के पार्थिव शरीर को दिया गया गार्ड आफ ओनर बीति सुमार को जमूकस्मीर के मेंड़ सेक्टर में हुई गटना में शहीद हुए बिहार के लाल कैप्टन आनंद का पार्थिव शरीर बीते शाम पटना ऐरपोर्ट पहुँचा जहां बिहार सरकार के द्वारा गारड आफ ओनर दिया गया जहार राजकी सम्मान के साथ शहीद कैप्टन आनंद का अंतिम संस्कार किया जाएगा 21 जुलाई को होगी राजीव नगर मामले में अगली सुनवाई पतना के राजीव नगर थाना के नेपाली नगर में अवैद निर्मान को लेकर बीते दिन पतना हाई कोट में सुनवाई अधूरी रही हाई कोट की जस्टिस संदीप कुमार की खंड पीठ इस मामले पर अगली सुनवाई 21 जुलाई को करेगी इससे पहले हुई सुनवाई में कोट ने यह जाना चाहा था कि जब हाउसिंग बोर्ड को खुद अतिक्रमन हटाने की शक्ती है तो जिला प्रशासन क्यों अतिक्रमन हटाने की कारवाई की जिला प्रशासन को अतिक्रमन हटाने को कब कहा गया तो वहीं बीते दिन इस पर दो बारा बहस चुड़ी याचिगा कर्ता का पक्षो प्रस्तुत करते हुए वड़े अधिवक्ता वसंद कुमार चौधरी ने बताया कि अनाधिकरत रूप से बसे लोगों के भी कानूनी अधिकार हैं जिला प्रशासन ने इसकी अंदेखी करते हुए मनमाने धंक से अतिक्रमन हटाने की कारवाई की जो सही नहीं है अब इस पर अगली सुनवाई 21 जुलाई को होगी बैंक और बरौदा ने असिस्टेंट वाईस प्रेसिडेंट के तिरेपन डिक्त पदो पर भरती के लिए विग्यापन जारी किया इच्छुक और योग उमिद्वार इन पदों से जुरी हुई समस्त जानकारी और आविदन करने के लिए इस वीडियो के इस से पेच पर नीचे डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में दिये गए वेब लिंग पर जरूर क्लिक करें आविदन करने की अंतिम तारीक 4 अगस्ट 2022 तक है 97 अंक लाकर समस्तिपूर के महती के रहने वाले जैशंकर कुमार ने ओवराल टॉप किया तो वही लड़कियों के वर्ग में मधिपूरा की रहने वाली रुपाली कुमारी ने पहला अस्थान पाया है रुपाली ने 93 अंक लाया इस करम में बेते दिन परिक्षा के नॉडल यूनिवर्सिटी LNMU की कुलपती प्रोफेसर S.P.C. ने सभी टॉपर को फोन करके बदाए दी बताते चले कि रिजल्ट महच 15 दिनों के अंदर ही जारी कर दिया गया आपको बता दे कि आकरों के नुसार इस प्रवेश परिक्षा के लिए कुल 1,91,649 अब्यर्थियों ने आवेदन किया था इनमें से 1,68,382 परिक्षारती परिक्षा में शामिल हुए थे कुल 1,47,525 अब्यर्थी परिक्षा में सफल गोसित किये गया है हालांकि सीट केबल 33,000 के आजपार सिन है इंजिनिरिंग कॉलेजों में बढ़ेगी सीटों की संख्या विहार में इंजिनिरिंग की पढ़ाई करने बारे चातरों के लिए बिहार सरकार ने कुछ कबरी दी है तो वहीं इन सीटों पर कुछ नए विशे की भी पढ़ाई शुरू होगी इस पर अकैडमिक कमेटी जल्द ही फैसरा लेगा आपको बता दे कि राजसरकार के स्थर से इंजिनेरिंग कॉलेजों और पॉलिटेकनिक संस्थानों में पढ़ाई में सुधार लाने के मकसद से यह कदम उठाया जा रहा है बिहार में वैक्सिनेशन के 14 करोड डोज हुए पुडे कोरोना के खिलाव जंग के बीच बिहार ने बड़ा रिकॉर्ड दर्ज कर लिया है यह रिकॉर्ड है वैक्सिनेशन का जिहां बिहार में बेते दिन कोरोना रोधी टीका करन के तीनों डोज मिलाकर 14 करोड का आकरा पार हो गया है इसे स्वास्थ मंतरी मंगल पांडे ने बड़ी उपलब्दी बताते हुए बधाय दी है मंगल पाने ने कहा कि याव पलब्दी प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी और बिहार के मुख्य मंतरी नितिश कुमार के कुशल नेत्रतव और राज की जंता के सहयोग से बिहार ने इस लक्ष को प्राप्थ किया है संपुर्ण राजवासियों को ठीका करन में सहयों के लिए हर्जै से आभाग गैर निबंदित प्रोजेक्ट की दीजिये जानकारी और पाईए इनाम रेरा ने इसके लिए नए तरकीब निकाली है और यह एलान किया है कि गैर निबंदित प्रोजेक्ट के बारे में जो भी जानकारी देगा उसे बंपर इनाम दिया जाएगा साथ ही सूचन देने वालों को गुप्त भी रखा जाएगा इसके शिकायत आप रेरा.reportproject.com पर मेल करके दे सकते हैं अगर आपकी सूचन सही हुई तो आप 10,000 रुपे पाने के हगदार होंगे अगर एक ही प्रोजेक्ट पर एक से अधिक लोगों ने शिकायत किया तो जो पहला शिकायत करता होगा उन्हें इनाम की राशी दी जाएगी प्रदेश के इंजीलों में बारिश के आसार तेज गर्मी से हैं लोग परिशान बिहार में इन दिनों लोग तेज धूप औरोमस भरी गर्मी से परिशान है तो वहीं दोसरी तरफ किसानों पर भी इस मांसून का असर दिखने लगा है खास करके इस दोरान इधान की रुप सक्रिय हो सकता है इस दोरान पर रही गर्मी से लोगों को रहात मिल सकती है इधर पूसा के वग्यानिकों ने दावा किया है कि पुर्वी और पश्युमी चंपारन वतराई के इलाकों में कुछ इस्थानों पर बारिश हो सकती है साथी मौसन विभाग पढ़ना ने बताया ह कि पुर्वी चंपारन गोपाल गंज, सारन, सिवान, मुझपरपूर, सितामडी, मदुबनी और किशन गंज में बारिश होने की संभावना जताई गई है बिहार से बस के जड़िये यूपी और ओरिशा जाना होगा और भी आसान पर उसी राज उतरप्रदेश और ओरिशा के अलग-अलग रूटों के लिए बिहार से जल्द ही नई बसे खुलेंगे इसके तहट 28 नए रूटों के जड़िये बस चलाए जाएंगे इनमें 23 रूट उतरप्रदेश के लिए जबकि 5 रूट औरिशा के लिए रिक्त हैं इसके लिए राज्य परिबहन प्रादिकार की द्वारा पर्मिट स्विकृति के लिए आविदन मांगे कैं हैं इच्छुक वाहन मालिक 24 जुलाई 2022 तक ऑनलाइन आविदन कर सकते हैं जबकि ऑफलाइन आविदन को 25 जुलाई तक परिबहन विभाग के कारेयाले में जबा करना होगा आपको बता दे कि इन रूटों पर पर्मिट देने के लिए तीन अगस्त को पतना के विश्वेश्वरय भवन में परिबहन प्रादिकार की बैठक होगी बता दे कि बिहार यूपी रूट पर पतना से बलिया के लिए 14 और पतना वारा नसी के लिए 8 बसे चुलाई जाएंगी पुर्वी चुमपारन के केसरीय अस्तूप में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास चुमपारन इस्तित केसरीय अस्तूप जो विश्व के सबसे बड़े प्राचीन बौद स्तूप के नाम से प्रसिद है केसरीय अस्तूप एक प्राचीन धरोह है जानकारी की मुताबिक इस स्तूप को समराट अशोक महान ने बनवाया था इतिहास और कला में दिलजस्पी रखने वालों के लिए यह एक बेहादी खास स्तल है यह विशार स्तूप तीस्दे शताबदी से तालुकात रखता है इस प्राचीन स्तल को प्रतत्विक सर्वेक्शन विभाग के ओर से 1958 में खो जा गया था बरौने में जल्द शुरू होगा यूरिया खादकार खाना बिहार के ओद्यक नगरी बेगुसराई जिले में इस तित बरौने में जल्द ही यूरिया खादकार खाना शुरू हो जाएगा संभावना है कि अगस्त में या फैक्टरी शुरू हो जाएगी इस बात के जानकारी वेदेदिन बिहार के पुरु उपमक्यमंत्री और राजसभा सांसद शुर्षिल कुमार मोदी ने मांसुन सत्र की दोरान एक प्रश्न के जवाब में दिया राजसभा में उन्होंने कहा कि केंद्रे रसायन एवं उर्वरक राजमंत्री भगवंत खुबा ने बताया कि बिहार के बरौनी में इस्तापित हो रहे यूरिया खात कार खाने की कुल लागत 8,388 करोड रुपे हैं जिसमें से 75% विया हो चुका है और अगर से 222 तक कार खान से लास करने जारी है इन कार्यालेओं में अब कर्मी बायोमेट्रिक के माधियम से अपनी उपस्तिती दर्ज करेंगे सरकार ने बायोमेट्रिक मशीन की खरीद के लिए 33 रुपे की सुख्रिती दे दी है सुख्रिती मिलने के बाद सहकारता विभाग की सभी कार्यालेओं मे बायोमेट्रिक मशीन लगाने की प्रकेरिया शुरू हो जाएगी हालांकि कोरोना संक्रमन के मद्दे नजर राज के सभी सरकारी कारियालेयों में 16 अगस्त तक बायोमेट्रिक हाज़री बनाने पर रोक लगी हुई है लेकिन इस अवदी में मशीन लगाने का काम हो सकेगा बेते दिन जस्तिस आसुतोष कुमार सिह और जस्तिस जीतिंदर कुमार की खंडपीत ने इस अपीर पर सुनवाई की मालूम हो कि पछली सुनवाई में पढ़ना हाई कोर्ट ने दोनों पक्षों के अधिवक्ताओं से यह बताने को कहा था कि क्या दोनों पक्षों में सुलह की संभावना है इस पर दोनों पक्षों के कोर्ट ने जवाब देने को कहा था तो वहीं बेते दिन एक बर फिर से इस मुद्धे पर बहाश्यूरी लेकिन अनजाम तक नहीं पहुँची है अब इस मामले पर कोड की सुनवाई अगले महिने 18 अगस्त को होगी संजेज आसवाल ने तेजस्वी यादव पढ़ किया पलटवार तेजस्वी यादव ने हाल ही में केंद्रे मंतरी नित्यानंद राय को लेकर कहा था गोटालों में लिप्त परिवार को जेल जाने से बचाने के लिए तेजस्वी बाच्पो को समर्थन देने के लिए तयार थे डॉक्टर संजे ने कहा कि हजारो करोड के गोटाले करने वाली पारिवारिक वार्थी का समर्थन लेने के लिए बीजेपी तयार नहीं हुए तो वहीं उन्होंने लालो परिवार पर तंज कर सते हुए कहा कि लालो परिवार कितने भी विधायकों के शरण क्यों न रेले जेल तो जाना ही पड़ेगा जन्तांत्रिक विकास पार्टी ने आरक्षुन हिसेदारी रथ को किया रवाना अब ये रथ बिहार के अलग-अलग हिस्सों में भ्रह्मन करके आरक्षन के महत्व को लोगों को समझाएगी जन्तांत्रिक पार्टी सुप्रीमों निलकुमार ने बताया कि देश बाबा साहब के समविधान के हिसाब से चलेगा जो लोग देश में आरक्षन खत्म करने की कोशिस कर रहे हैं उनके खिलाफ 26 जुलाई को पटना के श्रुकरश ने मेमोरियल सबागार में आरक्षन हिसेदारी सम्मेलर किया जाएगा आज जसरत को आरक्षन हिसेदारी के लिए रवाना किया गया है उन्होंने रिजवरान के इंदर सरकार पर भी आरक्षन और बेरुज़गारी को लेकर निशाना साथा राशन डीलर अनास देने में करे अने मेतिता तो इस नमबर पर करे कॉल के इंदर सरकार आबादी के एक बड़े हिस्सी को सब सीरी पर राशन मोहिया कराती है इसमें सरकार कमदामों में लोगों को अनास मोहिया कराती है जिसके लिए हर छोटे बड़े गाउं या फिर शहर में गरीब लोगों को यह मदद राशन की दुकान के जरी दिया जाता है हालांकि कई बार इसमें अने मेतिता भी देखने को मिलती है इसके तहत सरकारी वेबसाइट nfsa.gov.in पर सभी राज्यों के लिए हेल्प लाइन नमबर जारी कर दिया गया है तो वहीं बिहार में आप इसकी शुकायत के लिए हेल्प लाइन नमबर 1800-3456-194 पर कॉप लिए है भारत के तिहास में आज की तारीक कई कारणों से अहम मानी जाती है साल 1296 में आज एकी दिन अलाउदीन खेल जी ने स्यम को दिल्ली का सुल्टान गोशत किया था साल 1997 में आज एकी दिन तीस्ता नदी जलबटवारे पर भारत बांग्लादेश में समझाता हुआ था माधवराव साल 1761 में आज एके दिन प्रतम पेश्वा बने थे रामनाथ कोविंद साल 2017 में आज एके दिन भारत की चौदवे राश्वपती निर्वाचित हुए थे सुनिल गावसकर ने सिर्फ 20 मिनट में कोहली को फॉर्म में लाने की कही बात विराद कोहली के खराफ फॉर्म को प्रतिक्रियाओं की बाढ़ है तो वहीं इसे बीच भारती टीम के पुर्व कप्तान और महान बलेबाज सुनिल गावसकर ने कोहली के फॉर्म को लेकर बड़ी प्रतिक्रिया दी है महान बलेबाज गावसकर ने कहा है कि अगर उन्हें विराद कोहली से सिर्फ 20 मिनट बात करने का मौका मिले तो वो इनकी काफी मदद कर सकते है इंग्लाइन के खिलाफ तीसरे बंडे मैच के बाद इंडिया टुडे पर बात करते हुए सुनिल गावसकर ने विराद कोहली के खराफ वाम को लेकर बड़ा बयान दिया उन्हें कहा कि अगर मुझे उनके साथ 20 मिनट की बातचित का मौका मिले तो मैं उन्हें बता सकता हूँ कि क्या करने की जरूरत है इससे सायद उन्हें फायदा होगा मैं ये नहीं कह रहा कि इससे उन्हें फायदा होगा ही लेकिन शायद हो सकता है खासकर उनके ओफ स्टंप लाइन की कमजोरी को देखते हुए मुझे इभूत है फिल्म दिर्माता अविनाश दास को पुलिस ने किया ग्रफतार बिहार की दर्भंगा से निकल कर पत्रकारिता वा फिल्म जगत में अपना नाम बनाने वाले अविनाश दास को पुलिस ने ग्रफतार कर लिया है ग्रफतारी का कारण यह है कि उन्होंने हाल ही में अकूत संपती मामने में रडार पड़ाई आई एस पूजा सिंगल की एक तस्वीर ट्वीटर पर साज़ा की जिसमें वह अमित्स शाह के साथ नज़र आ रही है इसके अलावे उन पर राश्र द्वच के अपमान का भी हारोप लगा है बताते चले कि गुजराद पुलिस की अहमदाबाद अपराद शाका ने दास के खिलाफ आई पी सी की धारा 479 के साथ साथ राश्रे समान के अपमान की रोक्ताम अदिनियम और IT Act के प्राबधानों के तहट प्राथमी की दरश्र की थी अब Instagram पर मिल सकता है नया पेमिंट फीचर Instagram में अब एक और नया फीचर आने वाला है जिसके बाद आप Instagram पर ही शौपिंग कर सकेंगे इंस्ट्रग्राम में एक नया पेमिंट फीचर आ रहा है जिसकी मदद से छोटे कारूबारी डिरेक्ट मैसेज के जरीए अपना कारूबार कर सकेंगे नय फीचर की जानकारी कमपनी ने अपने ब्लॉग में दी है ब्लॉग में कहा गया है कि टाइम लाइन पर दिख रहे किसी भी प्रोड़क्ट पर क्लिक करके सिरे चैट बॉक्स से शौपिंग किया जा सकेगा 376 पर पहुँच गई है परसा में 16, समस्तिपूर में 3, सारण में 10, शेकपूरा में 3, सीता मरी में 3, सीवान में 5, सुपॉल में 8, वैशाली में 5 मामले की पुष्टी हुई है। इसके अलावे एक ऐसे मरीज की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है जो दूसरी डाचके हैं लेकिन उनके सेंपल बिहार के अलग-अलग जीलो बे कलक्ट किये गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले 24 गंटे में कुल मिला कर 1,30,473 सेंपल की जाच की गई। इस दौरान 548 वरीज ठीक होकर घर वापस लोटे हैं। आप इसे तरह हमारे सवालों का जबाब कमेंट में देते रहें हम हर दिन हर वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की कोशस करेंगे तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल के और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि अनुसार विरात कोहली के हालिया फॉर्म को देखते हुए इस साल होने वाले की 20 वर्ल कप में उनका चेहन करना चाहिए या फिर नहीं आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्षिन में कमेंट करके जिरूर बताया और बिहार से जुड़ी खबरों से अपडेटे रहने के लिए जुड़े रहें बिहारी निउस के साथ तक के लिए जोई जाजत नमस्कार